क्या ब्यारगे मुख्यमंत्री नितीश कुमार के रुतबे को कम किया जा रहा है क्या सचमुच सीम नितीश की कुर्सी पर खत्रा मन रहा है आरजेडी तो यही कह रही है और सवाल भी उठ रहे हैं क्योंकि बीते दिन जो हुआ वो कहीं न कहीं एक बड़ा संकेत दे रहा है आप देखना सुरू कर चुके हैं दर्श नियूज मैं हूँ दिप्यांसू ब्यार के सीम नितीश कुमार और डिप्टी सीम समराट चौधरी जेडियू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुस्वाह के घर आयोजित एक कारिक्रम में हाजिपूर पहुँचे नितिश कुमार सडक मार्क से कार से पहुँचे तो डिप्टी सीम समराट चौधरी ने हेलिकॉप्टर से लेंडिंग की अब दोनों के पहुँचने के साधन को लेकर आरजेडी तंज कस रही है अरजेडी के विधायक मुकेस रंजन ने कहा है कि बीजेपी ने सीम को हाईजेक कर लिया है यह तेजस्वी आदब भी कहते रहते हैं अपने स्टेटमेंट में आपने सुना होगा तेजस्वी आदब के कथन को जब वो कहते हैं कि CM हमारे चाचा को तो हाइजेक कर लिया है ये जहारखंड में भी चुनावी रैली को संबोधित करते वे तेजस्वी आदब ने कहा था और लोकसभा चुनावों के दौरान जब तेजस्वी आदब प्रचार प्रसार की कमान सम कि महाल रहे थे महागटबंदन की रहलिया कर रहे थे दनादन और उस दोरान भी तेजस्वी आदब ने ये बात कही थी कि हमारे चाचा को बीजेपी ने हाइजेक कर लिया है तो क्या सचमुच बीजेपी ने CM को हाइजेक कर लिया है दरसल 21 नमंबर को जेडियू के प्रदेश अध्यक्ष उमेश कुस्वाहा के भतीजे की साधी थी इसी कारिक्रम में सामिल होने के लिए CM नितिश कुमार डिप्टी सीम समराट चोधरी समेत कई नेता वहाँ पर पहुँचे थे साधी समारों के खत्म होने के बाद इस बात की चर्चा होने लगी कि बिहार के CM कार से साधी समारों में आये जबकि डिप्टी सीम के लिए हेलिकॉप्टर बुक किया गया नितिश के नित्रित तुमें लड़ेंगे चुनाओ तो कहना कुछ और है करना कुछ और है हेलिकॉप्टर से समराट चौधरी जाही रहते नितिश कुमार को भी साथ रख लेते थोड़ी सी लाज रह जाती क्योंकि भाई CM जा रहा है कार से और डिप्टी CM हेलिकॉप्टर से ये किसी को पच नहीं रहा है साइध इसी वज़ से RJD तंज कस रही है तो RJD का कहना है कि नितीष के रुत्बे को कम किया जा रहा है मुकेश रोसन ने क्या कहा वो तो आपने सुना ही मुकेश रोसन ने आगे ये भी कहा कि नितिश कुमार की राजनितिक हैसियत को कम करने की कोशिस की जा रही है ऐसी घटनाओं से लग रहा है कि CM की कुर्सी पर अब खत्रा मंडराने लगा है क्या सचमुच CM की कुर्सी पर खत्रा मंडराने लगा है बातें कई हैं जिस तरीके से ED की कारवाई भी हो रही है नितीज के प्रिय अधिकारियों को जेल में ठूसा जा रहा है संजीव हंस वाला मामला आप जानते हैं इस वक्त संजीव हंस जेल में नितीज के कितने प्रिय अधिकारी थे तो ऐसे ही नितीज के कई प्रिय अधिकारी जिन पर ED टेड़ी नजर रखी हुई है और कहा जा रहा है कि जल्द ही वैसे अधिकारियों से भी पूच्टाच होगी क्योंकि संजीब हंस और गुलाव यादब की जो गिरफतारी हुई है जो दस्तावेज उनके हां से मिले हैं उनमें कई अधिकारियों के भी नाम है कई सफेद पोस्ट भी इसके जद में आ सकते हैं तो क्या इसी वज़े से नितिश कुमार चुप हैं क्या इसी वज़े से ये आरजडी कह रही है कि नितिश को हैजेक कर लिया है आपको क्या लगता है कमेंट करके हमें जरूर बताएं लेकिन जिस तरीके से नितिश कुमार बाय रोड कार से वहाँ पर पहुँचे साधी समारो में और डिप्टी सियब हेलिकॉप्टर से वहाँ पर पहुँचे समराट चौधरी यह जो है चर्चा कभी से बना हुआ है तमाम अपडेट्स आपको हुम देते रहेंगे बने रहें दर्श निउज के साथ